आप सभी को दसेरे की सुख काम नाए नवरात्री के बाद, नो दिन के बाद, दसवे दिन दसेरा आता है इस दिन, इस दिन को हम विजय दस्मी भी कहते हैं तो आप सभी को विजय दस्मी की सुख काम नाए आज दसेरा है तो मैं आज आपको दसेरे का पूजन बताऊंगी तो दसेरे का पूजन सुबह के समय किया जाता है दसेरा पूजन में सबसे पहले आप जहां पर हमें दसेरा पूजन के लिए जो स्थान चुना है वहां पर सबसे पहले साफ पानी से साफ कर ले या फिर गोबर मिटी से हम उसको अच्छे से लिप ले या फिर लाल मिटी से हम उसको अच्छे से लिप सकते है उस स्थान को साफ करने के बाद हम एक आकरते बनाएंगे आकरते कुछ लोग रावन के बनाते हैं कुछ बगवान राम के बनाते हैं राजय रावन कहते हैं कि बहुत ही विद्वान और पंडित हैं राजय रावन बहुत ही विद्वान पंडित हैं और बहुत ही सक्तिसाले राजा थे इसलिए उन्हें अपनी सक्तियों पर इतना जादा अभिमान हो गया था कि उनका परिनाम उन्हें उनका दुस परिनाम तक उ रावन को अपनी सक्तियों पर इतना ज़्यादा एंकार हो गया था कि उन्होंने ऐसे ऐसे गलत कदम उठाए कि जिनकी वेज़े से उनका पतन हो गया था आपको पर बताती चलो कहीं पर भगवान राम की यह आकरती बनाई जाती है पूजन के लिए और कहीं पर राजय रावन के बनाई जाती है तो आपकी यहां जैसे माननेता हो आप उसको वैसे बना सकते हैं तो सबसे पहले हम अगर आपके पास गाउं वगेरा में रहते हैं या फिर सहर में भी रहते हैं तो गउसाला वगेरा में गोबर मिल जाता है तो गोबर की हमें दस थेपढ़ी बना लेनी हैं। दस बना लेनी हैं। अगर आपको गाई गोपर कहीं से नहीं मिलता है, कहीं से व्यवस्था नहीं हो पाती है, तो फिर आप आटे की लोया भी बना सकते हैं उसके लिए आप दस आटे की लोया रख सकते हैं और उन सब के बाद करने के बाद हम ने जिसे आकर्थी बना ली है और आटे की लोया रखती है या फिर गोबर की थेपड़ी रखते हैं तब हम पूजन के लिए शुरू करते हैं करेंगे और दिया रखने के बाद से प्रवजलित करेंगे और दिया को रखने के बाद हम एक लोटा जल का भी भरके रख लेंगे जल में आप फूल से सब का सुद्धिकरण करेंगे जल को छड़कते हुए या फिर दुर्वा घास दूब जो होती है उनको ले करके सब के उप कुरति है रावन की है या भग smiles राम की है उनके उपर लगाएंगे फिर सबसे पड़ियों में लगाएंगे या फिर जो आटे की नोह इने में लगाएंगे इसके बाद हमें कलाया लेंगे कैलाया को हम वस्त्र रूप में चढ़ा देते हैं तो इसके पतासा रख देंगें उन्स सबको हम रख देंगेंël दस कुलिया हमने ले हैं इसके बाद हम अगर खील पतासों से हम अपना पूजन के लिए रखने के बाद अगर हमने अपने घर में जो की हलवा बनता है हलवा पूरी emanet से उनका भी भोग लगाएंगे और भोग लगाने के बाद हम दाक्सिना समर्पित करेंगे इसकी पर शाट हम ज़ल समर्पित करेंगे और घर में जो-जोहें सब को हम कलाया अच्छे से बाहन देंगी नौ 14 में जो हमने जवारे उगाए थी अब हम वो तस थेपड़ी या फिर आटे की जो लोया हैं उन पर समर्पित करेंगे और उन पर भू करने के बाद सब पर हम अपना जवारे समर्पित कर देंगे जैसे ही जवारों के बैचात हम उनके उपर खेल और पता से खेल से हम उनको भोग लगाएंगे इनके बाद घर में जो लड़किया हैं वो अपने भाई या फिर घर में जो भी परिवार के सदसे हैं उनके कानों पर ये जो जवारे हैं वो टांग देंगे वो टांगने के बाद घर के भाई या फिर उर्शत ऐसे हैं वो उनको उपहार देंगे या फिर दक्षना देंगे उनको नेग देंगे ऐसा होता है तो इतना होने के बाद हम आर्ति करेंगे आर्ति करने के लिए हम दिये को पांच या साथ बार खुमाएंगे और खुमाने के बाद हम आर्ति संपन करते हैं उसके बाद हम पूजन में करेंगे कि हमसे कुछ भूल चुक हुई है उसे हमारी समा करें पूचा में रही कम्योग की हम शमा मंगेंगे और साथ ही रातना करेंगे की हमें भी अपना हमें भी ग्यान की प्राप्ती हो विद्वान बने और एंकार की बिलकुल भी हमें कोई स्थान ना हो एंकार बिलकुल भी ना आए दसेरे से हमें यही सिक्स्या मिलती है कि हमें चाहे कितने भी विद्वान बन जाएं ग्यानी ध्यानी बन जाएं लेकिन हमारे अंदर एंकार कभी नहीं होना चाहिए क्योंकि एंकार आखिरकार पतन का ही कारण बनता है अब पुज़ा प्राथना के बाद जो हमने दक्षना चड़ाई है वो घर में लड़कियों को दे दे और जो कुलियां भरके रखी हैं वो प्रशाद के रूप में बच्चों को बाट दे और जब देया सांत हो जाए तब उसके बाद हम जो थेपड़ी हैं उनको हम धूप में उठा के वहां से और अलग जगए पे सुखा देंगे गोबर से बने इन थेपड़ियां को सुखने के बाद जब देवट में एक आदसी आती है तो उस दिन का रिवाज होता है कि लोग उस दिन उसको अपना जला लेते हैं अगर हमने आटे के लोईया बनाई है तो उनको या तो गाय को खिला देंगे या फिर हम उनको पानी में भी परवाहित कर सकते हैं जो कि मचलियों अचलियों के लिए उनका भोजन बन सके बहुत से लोग इस पूजन में, दसरे पूजन में किताबे या फिर अपने जो ओजारों से जो काम करते हैं उनकी भी यहां पर रखके पूजा करते हैं अगर ऐसा है तो आप उनकी भी पूजा कर सकते हैं तो इस तरह से हमने बहुती साधान तरीके से हम दसरे की पूजा करते हैं तो आपको दसरे की एक बार फिर से सुब काम दाएं बहुत बहुत अगर आपको ये पूजा विधी दसरे की पूजा विधी अगर अच्छी लगी तो चैनल को सस्क्राइब चरूर कीजिए आप सब को दसरे की एक बार फिर से सुब काम दाएं